हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे learning YouTube channel learn with Surya में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं vargmool. vargmool कैसे किया जाता है, vargmool करने की कितनी सारी विधियां होती हैं, सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको किया जाएगा, इसकी विधि करने की कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं। तो vargmool क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो हमने लिखा हुआ है सिक्सटी फोर और ये है करणी। इस वर्ण, इसको अंडर रूट भी इंग्लिश में पढ़ा जाता है और sqareroot भी vargmool को बोला जाता है। तो इसको कैसे हल किया जाता है चलिए देखते हैं। तो इसको हल करने की दो विधियां होती हैं। सबसे पहले होती है भाग विधि और दूसरी होती है gudankhand vidhi. तो आज के वीडियो हम बात करेंगे gudankhand vidhi के बारे में। gudankhand vidhi क्या होती है, कैसे किया जाता है, vargmool कैसे निकाला जाता है, तो इसको बताया जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अंडर रूट सिक्सटी फोर, यानी करणी सिक्सटी फोर भी हिंदी से पढ़ेंगे इसको। इसका मतलब ये होता है कि सिक्सटी फोर की घात एक बटे दो है, यानी यहाँ पे जो लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि सिक्सटी फोर की घात एक बटे दो है। अब इसको हमको हल करना है, इसको कैसे निकाला जाएगा, हल कैसे किया जाए, सॉल्व कैसे किया जाएगा इसको। तो इसमें हम आज करेंगे gudankhand vidhi से इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो gudankhand vidhi क्या होता है, बहुत ही सिंपल होता है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करना है। अगर आपसे गुणनखंड करना आता है तो ये vargmool आपसे बन जाएगा। तो अगर गुणनखंड करना भी नहीं आ रहा है तो इसके लिए भी अलग वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, गुणनखंड करने का कैसे गुणनखंड किया जाता है वो सारा प्रोसेस आपको बताया हुआ है डिटेल में। तो अगर वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो जल्दी से जा करके वो सारे वीडियो देख लीजिए, जिससे आपसे गुणनखंड करना अच्छे से बनने लगेगा। और अगर गुण-, गुणनखंड करते बन जाएगा तो ये फिर ये आपको vargmool करना आसानी से आ जाएगा। तो इसको चलिए देखते हैं कैसे हल किया जाएगा। तो सबसे पहले इसमें समझ लीजिए कि gudankhand vidhi से vargmool उन्हीं संख्याओं का होता है जो पूर्ण वर्ग संख्याएं होती हैं। अब पूर्ण वर्ग संख्या क्या होती है इसका भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, जो इसके पहले जस्ट इसके पहले वाला जो वीडियो है उसमें हमने बताया हुआ कि पूर्ण वर्ग संख्याएं क्या होती हैं। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं फोर, तो फोर एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी। क्यों होगी? क्योंकि फोर का vargmool क्या होता है, टू होता है, दो गुणे दो बराबर चार आता है। तो ये क्या हो जाएगा, फोर जो होगा वो एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी। ऐसे ही हम यहाँ पे लिखते हैं सिक्सटीन, तो सिक्सटीन भी एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी। क्यों होगी? क्योंकि इसमें फोर गुणे फोर इसको हम लिख सकते हैं, यानी चार चौक सोलह, यानी फोर सिक्सटीन लिख सकते हैं। तो ये फोर और सिक्सटीन ये दोनों क्या हो जाएगा, एक पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे लिखते हैं थर्टीन, तो थर्टीन एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तो थर्टीन को हम gudankhand vidhi से नहीं निकाल सकते हैं। इसको सिर्फ ऐसी gudankhand vidhi से हम सिर्फ ऐसी संख्याओं का वर्ग, अ, मूल निकाल सकते हैं जो पूर्ण वर्ग संख्या है, जैसे सिक्सटी फोर हो गया, सिक्सटीन का या फोर का, इस तरह की संख्याओं का vargmool हम निकाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे निकाला जाएगा। बहुत ही सिंपल है, इसमें ज़्यादा कुछ कठिन नहीं करना है। सबसे पहले हमको सिक्सटी फोर का गुणनखंड निकाल लेना है। जैसे हम निकालते हैं गुणनखंड नॉर्मल उसी प्रोसेस से इसको निकाल लेना है। तो सबसे पहले सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर टू से कट जाएगा, तो टू से काटेंगे तो टू थ्री जा सिक्स और टू टू जा फोर आ जाएगा यहाँ पे।
अब थर्टी टू आ गया है, थर्टी टू को भी हमको टू से ही काटना है। गुणनखंड प्रोसेस हम कर रहे हैं, सिंपल गुणनखंड है। गुणनखंड नहीं बन रहा है तो इसके लिए वीडियो बना हुआ है, आप जाके जल्दी इसको चेक कर लीजिए तो आपसे गुणनखंड करना आने लगेगा। अब टू से फिर से कट रहा है तो टू वन जा टू और वन बच गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व यानी सिक्सटीन आ गया। फिर टू से काट रहे हैं तो यहाँ पे टू एट जा सिक्सटीन और फिर टू से काटेंगे तो टू फोर जा एट और फिर टू से काट देते हैं इसे तो टू टू जा फोर और टू वन जा टू। यहाँ पे वन आ गया है तो वन हमको इतना छोड़ देना है। तो ये बन गया हमारा गुणनखंड हो गया। अब इसको कैसे हल किया जाएगा चलिए देख लेते हैं इसको। अब इसमें मेन प्रोसेस क्या है कि यहाँ पे हमको कैसे किया जाएगा, vargmool कैसे निकाला जाएगा। गुणनखंड तो हमने निकाल लिया है, सिक्सटी फोर का गुणनखंड जो आया है उसको हमने निकाल लिया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सिक्सटी फोर का गुणनखंड जितना आया हुआ है तो सारी संख्याओं को एक तरफ से लिख लेते हैं। सिक्सटी फोर इक्वल टू, अब जितना इधर का गुणनखंड आया है उसको सबको मल्टीप्लाई करके हम इसे डायरेक्टली लिख लेंगे जितना जितना आया हुआ है। तो चलिए इसको पहले लिख लेते हैं, फिर बताते हैं क्या होगा। तो यहाँ पे हमने गुणनखंड लिख लिया है, क्या क्या आया है, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। अब यहाँ पे ध्यान देना है कि कैसे इसको किया जाएगा। तो सबसे पहले करने के लिए हम क्या करेंगे कि हमको जोड़ा बनाना है, सिंपली दो दो का जोड़ा सबको बना देना है। जैसे यहाँ पे दो जोड़े, दो के एक जोड़ा बन गया है ना, दो दो गुणे दो है मतलब एक दो हमारा बाहर आ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे भी दो है, दो गुणे दो तो एक दो हमारा और बाहर आ गया। और यहाँ भी, भी दो है तो एक दो इसका हमारा और बाहर आ गया। तो यानी इसमें बन रहा है क्या, दो गुणे दो गुणे दो, तो दो दो का जोड़ा हमको बनाना है। अगर तीन तीन है तो दो तीन होगा तभी एक जोड़ा बनेगा। तो चलिए इसको और आगे सवाल एक दो करेंगे तो उसमें समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले इसको देख लीजिए। तो इसमें आ गया है दो दो के तीन जोड़े बन रहे हैं, एक ये, एक ये और एक ये। मतलब इसका vargmool अगर निकालेंगे तो दो गुणे दो गुणे दो। अब इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ आ रहा है, तो आठ ही क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर का vargmool हो जाएगा। यानी under root sixty four equal to कितना हो जाएगा, आठ। यानी सिक्सटी फोर का vargmool कितना आएगा, आठ आ जाएगा। तो इस तरीके से गुणनखंड विधि द्वारा इसको किया जा सकता है। सबसे पहले क्या करना है कि इसका गुणनखंड निकालना है। गुणनखंड निकाल करके सिर्फ हमको सिंपल सा जोड़ा बनाते जाना है और जोड़ा बनाने के बाद जो आएगा उसको मल्टीप्लाई करके लिख देना है, तो इसका vargmool आ जाएगा। तो ये एक क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं तो बहुत आसानी से आपसे बन जाएगा। चलिए देखते हैं अगला वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमने एक संख्या ले ली है, इसका हमको निकालना है vargmool. संख्या है नौ हज़ार छः सौ चार। नौ हज़ार छः सौ चार का vargmool निकालना है। सिंपल हम वही गुणनखंड विधि से निकालेंगे। तो इसको हम पहले लिख लेते हैं, गुणनखंड इसका निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसको किससे कटेगा। तो यहाँ पे लास्ट में फोर है और हमको सबसे छोटी संख्या से काटना है। तो टू से कट रहा है तो आगे हमको चेक ही नहीं करना है कि थ्री से कटेगा, फोर से कटेगा या नहीं कटेगा। तो सबसे पहले टू से ही कट रहा है तो हम इसको डायरेक्ट हम क्या काट देंगे, टू से काट देते हैं। तो टू से काटेंगे तो टू फोर जा एट आ रहा है यहाँ पे, दो चौको आठ, एक बचेगा तो दो अट्ठे सोलह और ये जीरो का जीरो उतार लेंगे और टू फोर टू टू जा फोर यानी अड़तालीस सौ दो आ गया। फिर दो से कट रहा है तो दो दूनी चार, दो चौको आठ और जीरो उतार लिया और दो एक कम दो। तो इसको सात से काट देंगे तो सात से कटेगा तो ये डायरेक्ट चूँकि दो से भी नहीं कट रहा है, तीन से भी नहीं कट रहा है, चार पाँच छः से भी नहीं कट रहा है, तो हम डायरेक्ट सात से काटेंगे तो सात तरीके इक्कीस, दो बचेगा तो ये बीस हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस यानी ये तीन बचेगा तो ये तीस हो जाएगा और सात चौक अट्ठाईस, दो बचा यहाँ से तो इक्कीस हो गया और सात त्रिक इक्कीस। अब फिर ये सात से कटेगा तो देखेंगे सात से तो कितना आ रहा है तो सात चौक अट्ठाईस, यहाँ से छः बच गया, सात नौ तिरसठ। फिर से सात से काटेंगे तो सात सत्ता उनचास और फिर सात एक कम सात यानी लास्ट में एक आ गया, तो यहाँ से हमको ख़त्म कर देना। अब इसका हमको vargmool, इसका जो गुणनखंड आया है उसको अलग से लिख लेंगे। तो यह हमारा आ रहा है छियानवे सौ चार यानी नौ हज़ार छः सौ चार बराबर। सबसे पहले इसको हम लिख लेते हैं अलग अलग से, दो गुणे दो गुणे दो, सॉरी दो गुणे दो गुणे सात गुणे सात गुणे सात और गुणे सात, यानी इतना गुणनखंड हमारा आ गया है। अब इसमें से हमको बनाना है जोड़ा। जोड़ा कैसे बनेगा, दो दो का जोड़ा। जैसे यहाँ पे दो एक दो है, एक दो, तो एक दो का जोड़ा बन गया यानी दो बाहर आ गया। अब यहाँ पे सात देखेंगे तो एक सात है और एक सात है, तो सात सात का जोड़ा बन रहा है तो एक सात यहाँ से बाहर आ गया। और यहाँ भी देखेंगे तो सात और सात है तो ये भी एक सात बाहर आ गया। अब मान लीजिए अगर यहाँ पे एक और सात होता तो फिर ये जोड़ा नहीं बनता, क्योंकि एक अकेले का जोड़ा यहाँ पे नहीं बन पाएगा, दो रहेंगे तभी उसका जोड़ा बन पाता है। तो चूँकि यहाँ पे सात है नहीं इसको, इसलिए दो सात और एक दो का जोड़ा बन गया। तो अगर देखेंगे यहाँ पे तो सात सत्ता उनचास और उनचास दूनी अंठानवे, यानी सात दूनी चौदह, चौदह सत्ते अंठानवे। तो इसका vargmool जो आ रहा है यानी अंडर रूट छियानवे सौ चार यानी नौ हज़ार छः सौ चार बराबर कितना आ रहा है, अंठानवे आ रहा है। तो सिंपली हमको इसको इस तरीके से कर लेना है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। डायरेक्ट हमको क्या करना है, पहले गुणनखंड निकाल लेना है। गुणनखंड निकालने के बाद हमको दो दो का जोड़ा बनाना है। लेकिन ध्यान रहे इसमें सिर्फ उसी संख्याओं का गुणनखंड विधि से vargmool निकल पाएगा जो पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी। जैसे पूर्ण वर्ग संख्या मतलब इसमें सभी का जोड़ा, जैसे यहाँ पे हमने देखा था छियानवे सौ चार में सबका जोड़ा बन रहा था। अगर यहाँ पे गुणे पाँच आ जाता तो मतलब इसमें हम vargmool नहीं निकाल पाते। अगर हमको पंद्रह का vargmool निकालना है तो पंद्रह का vargmool हम इस गुणनखंड विधि से नहीं निकाल पाएंगे। सत्रह का vargmool निकालना है तो सत्रह का vargmool भी हम गुणनखंड विधि से नहीं निकाल पाएंगे। vargmool पंद्रह का भी होता है और सत्रह का भी vargmool होता है, लेकिन हमको इस विधि से हम उसको नहीं निकाल पाएंगे। हमको अगर इसको भी निकालना है तो उसको हमको भाग विधि से निकालना पड़ेगा। भाग विधि भी काफ़ी ईजी होती है, उसके लिए हम अगले वाले वीडियो में बताएंगे भाग विधि से vargmool कैसे निकाला जाता है। तो तब तक के लिए इस वाले वीडियो को देख लीजिए, vargmool समझ लीजिए, चूँकि ये ईजी होता है और काफ़ी जल्दी आ जाता है। भाग विधि वाला थोड़ा सा लंबी प्रोसेस होती है, उसको समझने में थोड़ा सा समय लगता है। तो डायरेक्ट अगर पूर्ण वर्ग संख्या है तो हम पूर्ण वर्ग संख्याओं को भाग विधि से नहीं निकालते हैं, डायरेक्ट इसको गुणनखंड विधि से ही निकाल लेते हैं तो vargmool आ जाता है। तो इस तरीके से vargmool निकाल सकते हैं, इसको समझ लीजिए और एक दो बार अपने पास, पास ट्राई कर लीजिए, अपने तरफ से लगा लीजिए ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए।
यहाँ पे हमने दो संख्याएं लिख दी हैं, एक है 400 और दूसरा है 1764, यानी 1764 और 400। इनका दोनों का vargmool आपको निकालना है। निकालने के बाद आपको कमेंट में लिखना है कि इसका vargmool क्या आता है अपने नाम के साथ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये मैथ्स क्लास एट्थ का है, सब्जेक्ट है क्लास एट का, पार्ट सिक्स का, यानी लेसन सिक्स का है मैथ्स का। तो ऐसी ही वीडियो को पाने के लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी ये सारे अच्छे अच्छे वीडियोज़ मिल सके और मैथ्स का नॉलेज अच्छी तरीके से हो सके। धन्यवाद।